हेलो भाई लोगों, कैसे हो? स्वागत है आपका आपके अपने पसंदीदा शो maths tricks Khajana में। तो प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए एल्जेब्रा की सेम डिग्री ट्रांसफ़र बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट लेके आया हूँ। इसका क्वेश्चन नॉर्मली हर एग्जाम में पूछा ही जाता है, चाहे वो SSC CGL का एग्जाम हो, MTS का एग्जाम हो, CHSL का एग्जाम हो, जीडी का एग्जाम हो, अमूमन फंक्शन इनवर्स फंक्शन के ऊपर ये क्वेश्चन आता ही आता है। चलिए प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन क्या है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है, सीखते हैं, है ना प्यारे बच्चों। तो देखो यहां से कह रहा है सेम डिग्री ट्रांसफर। तो पहले ये समझते हैं what is the same degree transfer. देखो प्यारे बच्चों, पहले मैं क्वेश्चन आपको दिखा देता हूं। ये क्वेश्चन है, ये आपके SSC CHSL 4/8/2023 एकदम लेटेस्ट में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ये इस टाइप का क्वेश्चन रहता है कि भाई हमें w plus one upon w मतलब फंक्शन प्लस इनवर्स फंक्शन बराबर सिक्स दे रखा है और हमसे क्या पूछा गया है, w minus one upon w। तो देखो सेम डिग्री ट्रांसफर का मतलब क्या है कि हमें कोई वैल्यू दे रही है, कोई वैल्यू दे रखी है कि x की power n plus one upon x की पावर n, और n is a any natural number, one हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, समझ में, या n in any rational number भी हो सकता है, ठीक है। और बराबर में हमें क्या दे रखा है, k दे रखा है, और हमसे पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है कि जी हमें निकालना है ये दे करके कि x की power n minus one upon x की पावर n बोलो क्या होगी। प्यारे बच्चों, क्या बात आपको समझ में आई? डिग्री कितनी है, यहाँ पे भी n है, यहाँ पे भी n है, x की पावर n क्वेश्चन में भी है, x की पावर n क्या है, गिवन भी है। तो उस केस में बस चेंज क्या है, साइन का है, पहले प्लस का साइन दे रखा है और माइनस की वैल्यू पूछी गई है। क्लियर प्यारे बच्चों? तो क्या करेंगे, सिंपल रूट का साइन लगाएंगे, स्क्वायर रूट का, और जो भी वैल्यू k है तो k का स्क्वायर, और देखो प्लस प्लस में जाएंगे तो प्लस फोर, और यहाँ माइनस अगर कैलकुलेट करना है तो क्या करेंगे, माइनस फोर। क्या आपको बात समझ में आ रहा है? देखो जरा प्यारे बच्चों, अगर मुझे अगर मुझे दे रखा होता कि जी x की power n plus sorry minus one upon x की power n equal to let say v दे रखा है, ठीक है, और हमसे अब क्या पूछेगा, यहाँ माइनस की वैल्यू दे रखी है तो क्या प्लस पूछेगा, तो x की power n plus one upon x की पावर n, बोलो प्यारे बच्चों कितना होगा, ये हमें निकालना है। तो देखो क्या करेंगे, सिंपल जो भी वैल्यू दे रखी है उसका स्क्वायर करना, ठीक है, और उसमें से देखो प्लस में जा रहे हैं तो क्या करेंगे, प्लस फोर कर देना और उस पूरे फंक्शन का स्क्वायर रूट। समझ में आया प्यारे बच्चों क्या करना? अगर माइनस में जाएंगे तो क्या के स्क्वायर माइनस फोर और स्क्वायर स्क्वायर रूट, और अगर प्लस में जाएंगे तो वी स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर रूट। समझ में आया कि नहीं? चलिए अगर ये बात समझ में आ गई तो देखो प्यारे बच्चों बताओ जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो आपको पता है मुझे यहाँ वैल्यू किसकी दे रखी है, तो आप कहोगे सर मुझे w plus one upon w equal to बोलो कितना दे रखा है, छः दे रखा है। मुझसे पूछा क्या गया है, w minus one upon w। तो देखो यहाँ w की पावर वन है तो उससे कोई मतलब नहीं है, बस क्या करना स्क्वायर रूट लेना, सिक्स का स्क्वायर लेना और यहाँ माइनस में जा रहे हैं तो माइनस फोर कर देंगे। समझ में आया? तो देखो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स में से प्यारे बच्चों कितना हमने माइनस किया, फोर माइनस किया, तो क्या आ जाएगा थर्टी टू आ जाएगा। और थर्टी टू को मैं क्या लिख सकता हूँ, सिक्सटीन इंटू बोलो टू। तो प्यारे बच्चों सिक्सटीन का फोर बाहर आ जाएगा तो four root two is the right answer, four root two is the right answer. तो सी चेन्नई एक्सप्रेस मेरा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। समझ में आया क्या? चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं। देखो प्यारे बच्चों अब मुझे ये क्वेश्चन पूछा गया SSC CHSL अगेन 2023 का क्वेश्चन है, लेकिन दे क्या रखा है x equal to one upon x minus five. प्यारे बच्चों मुझे एक बात बताओ, मुझे ये दे रखा है x equal to one upon x minus five और क्या पूछा गया है x plus one upon x की वैल्यू पूछी गई है। जरा देखो प्यारे बच्चों अगर मैं इस वाले पोर्शन को इस वाले पोर्शन को उठा करके इधर ट्रांसफर करूं और इस वाली वैल्यू को उठा के इधर ट्रांसफर करूं तो देखो क्या हो जाएगा। तो आप कहोगे सर x माइनस फाइव बराबर कितना हो जाएगा, वन अपॉन एक्स हो जाएगा। अरे बोलो हाँ है ना। अब मैंने क्या किया, इस पूरे फंक्शन को उठा के इधर ट्रांसफर किया, फाइव को उठा, उठा के इधर ट्रांसफर किया, तो x minus one upon x equal to क्या दे रखा है, देखो फाइव। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं प्यारे बच्चों? क्या इतनी बात समझ में आ रही है? जल्दी से बता दो। क्या प्यारे बच्चों आपको इतनी बात समझ में आ रही है? तो मुझे एक बात बताओ, ये मुझे गिवन है और मुझसे पूछ क्या रहा है, और मुझसे पूछ रहा है कि बता दो कि x plus one upon x क्या होगा। तो आप क्या करोगे, वैल्यू कितनी है फाइव, फाइव का स्क्वायर करोगे, प्लस में जा रहे हैं तो क्या करेंगे प्लस फोर करेंगे और इसका क्या कर देंगे स्क्वायर रूट। और इसका स्क्वायर रूट बोलो कितना हो जाएगा पच्चीस और चार, तो स्क्वायर रूट हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। तो बाहर तो कुछ आएगा नहीं, तो root twenty nine B is the right answer. क्या प्यारे बच्चों ये बात आपको समझ में आई? अगर ये बात आपको समझ में आ गई है तो जल्दी से बता दो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, फटाफट से कमेंट करके मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखो पावर 25 है, यहाँ पे भी क्वेश्चन में पावर 25 है, लेकिन साइन क्या है, चेंज है। क्या आपको ये बात समझ में आई? ये बात आपको समझ में आई तो कमेंट करके प्यारे बच्चों मुझे बता दीजिए आपको सेशन कैसा लगा, ट्रिक कैसी लगी, क्या आपको अच्छी लग रही है, ये भी कमेंट करके बताइए, ठीक है गाइस। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट डे की ट्रिक में। Thank you.